11.4 ओधात्वों का रसायन Chemistry of Non-Metals आवर सार्णी में ओधात्वें हाइड्रोजन को छोड़कर समू 14 से समू 18 तक स्थित हैं अर्थात इन ओधात्वों के परमाणों के बाहरी कोश में 4 से 8 इलेक्ट्रोन होते हैं चूंकि ओधात्वों में इलेक्ट्रोन ग्रहन करने की प्रवरिती होती है इसलिए वे विद्धोत्रणात्मक होती हैं आप जानते हैं कि ओधात्वों में धात्वों की अपेक्षा अधिक विद्धोत्रणात्मक होती हैं किन्तु प्रतेक ओधातों की विद्धु त्रणात्मक्ता भी भिन्न होती है ओधातों की विद्धु त्रणात्मक्ता का मान 2.01 से 4.1 के मध्य होता है आवर्सार्णी में हमने देखा कि विद्धु त्रणात्मक्ता समुह में नीचे जाने पर घटती है और आवर्त में दाएं जाने पर बढ़ती है इसलिए आवर्त सानी के समुह सत्रह के तत्व अधिक विद्धुत रणात्मक है फ्लोरीन की विद्धुत रणात्मकता का मान सबसे अधिक है और ऑक्सीजन और क्लोरीन का मान भी लगभग आसपास ही है विद्धुत रणात्मकता का मान यह निश्चित करता है कि ओधातु किसी धातु अथवा अन्य ओधातु से किस प्रकार अभिक्रिया करती है समू 18 के तत्मक को छोड़कर अन्य ओधातु रासाइनिक अभिक्रियाओं में रिनायन बनाती हैं अथवा सहसयोजी बंध बनाती हैं आईए अब हम ओधातु की कुछ सामानने अभिक्रियाओं के बारे में समझें